नमस्कार साथियों, सीजी जॉप एजुकेशन के ओफिसियल यूटूब चैनल पर आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है, जो साथी नए होंगे हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, दिखियों साथियों, जो प्री बीएड एवं, प्री डियेले सीट है, उन्हें में एडमिशन की प्रक्रिया रुकी हुई थी, तो अब प्राप्त जहनकारी के अनुशार बीएड डियेलेड की खाली सीटों पर एडमिशन की प्रक्रिया इसी मा से सुरु हो जाएंगी, जीहां साथियों, अगले सब्ताह ही जारी हो सकता है काउंसलिंग के ती थी, सब कुछ बात करूँगा, पूरे विस्तार से बात करूँगा, जो साथ ही नए होंगे हमारे योटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, जैसा कि ये पेपर कटिंग आपको इस्क्रिन पर दिखाई दे रहा है, बीएड डियेलेड की खाली सीटों में प्रव काउना है, इसके लिए अगले सब्ताह निर्देश जारी हो सकते ही, कहने कातात पर यह साथियो, जो दूसरे राउंड की काउंसलिंग है, जो अगले राउंड की काउंसलिंग की बात कर रहे हैं, तो उसके लिए काउंसलिंग के संबंध में जो तीथी है, वो अगले सब्त जारी हो सकता है कहने कमेरतात पर यह साथियो सो मुआर से सुक्रवार तक कभी भी आपके बीट के काउंसलिंग के संबंध में जो प्रेश्विज्यप्ति जारी हो सकता है और आपको कहां दिखेगी तो ACERT जहां ACERT के official site से आप देख पाओगे जैसा कि आप सभी जार रहे हैं दो राउंड की काउंसलिंग के बाद B.A. और D.L.A. में उपलब्द है इन कोर्सों के लिए कुछ महिने पहले ही व्यापम द्वारा प्रवेश परिक्षायवजित भी की गई थी इनमें B.A. में दो लाख और D.A. में भी बहुत सारे साथी आवेदन किये थे जिसके तीन राउंड में काउंसलिंग होनी थी ठीक है इस बार तिसरे चरण की जो काउंसलिंग है ठीक है उसको लेकर संसय की स्थिती बनी हुई थी हाला कि अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुशार खाली सीटों के लिए काउंसलिंग जल्द होगा और इसके लिए अगले ही सप्ता जो है इसका नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है तो य दियेलेड के पढ़ाई करना चाहते हैं और अभी तक जो है इंतजार कर रहे हैं वो सभी साथी जो है बियर या दियेलेड में एडमिशन ले सकते हैं आने वले समय में प्रदेश में संतावन हजार सिक्षकों के रिक्तपद हैं और वर्तमान में 36 गर में विधान सभचुना संपन हुआ है जिसको देखते हुए ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि बियर और डियर करने वाले साथियों की जो कैंडिडेट्स हैं उनकी संख्या काफी जादर बढ़ाउतरी देखने को मिल सकती है फिर आल इस वीडियो में इतना ही विमल सर को इजाज़त दीजिए ब आहिन हुआ दे महात्रम